यहां पर laptop योजना को ले करके हल चले बहुत तेज हो चुकी है लगातर सभी जिलों के द्वारा लिस्ट है वो जारी करी जा रही है तो इसी क्रम में आज MPBOOT के द्वारा 10 जिलों की 10 डिस्टी की और लिस्ट जारी करी गई है जिसको हमने website पर प्रॉपरली अपडेट कर दि है यहां पट टोटल आज 10 जिलों की लिस्ट आई है इस तरीके से कम से कम 20 जिलों की लिस्ट वो अपडेट हो चुकी है और तीस जिले बच गाए वो कल यहां परसों तक सारे जिलों की लिष्ट है commitmentsonoot कर लेना है चले माले को बता हुऑ है कौन से कौन से जिले की लिस्ट आई है और आपको कैसे डाउनलोड करना है तो गाइज डाउनलोड करने के लिए आपको Google के सर्च बाहर में जाना पड़ेगा Google के सर्च बाहर में आने के बाद आपको यहां पर टाइप करना है physicsindy.com क्योंकि यह डिस्टिक वाइज लिस्ट आपको कहीं और पर नहीं मिलने वाली है मैं आपको जैसे के अमेशा बताता हूँ MP बोर्ड की जो भी लेटेस्ट अपडेट आती है सबसे पहले यह ब्लू कलर की जो वेबसाइट दिख रही है यहीं पर अपडेट करे जाती है क्योंकि बोर्ड के दोर हमारा कॉलबरेशन है तो यहां पर सारी ख़बरें अपडेट कर दी जाती है तो जैसी मैं इस पेज़ पर कलिक करूँ है तो यहां पर आपको गाईज इंपोटेंट अपडेट का यह वाला सेक्शन दिखाई दे जाएगा यहां पर तीसरे नमबर की जो लिस्ट है वो है डिस्टिक वाइज स्टूडेंट अप एमपी फ्री लैप्टॉप योजना की लिस्ट गाई यहां पर अपडेट करी जा रही है तो चलिए हम अभी क्या करेंगे इसको ओपन कर लेंगे इसके बाद यहां पर थोड़ा सा आपको नीचे की तरफ आना पड़ेगा जैसी आप यहां पर चाहो तो इसको पूरी जानकारी को पढ़ लेना तो यहां पर पूरी डिस्टिक वाइज लिस्ट है वो यहां से खुल करके आती है तो गाई अभी अभी क्या हुआ है यानि अगर की लिस्ट आ गई है वो हमने अपडेट कर दी अनूपर जिले के अगर आप इस्ट्रूएंड है तो उसको यहां से डाउनलोड करना पाओगे बाला गाट की वी लिस्ट यहां पर आ चुकी है इसके बाद भिंड जिले की लि लिंक मिलेगी उसको आप जरून जोइन कर लेना क्योंकि जो सारी चीज़े यहां पर अपडेट नहीं होती वह वाटसेप आपको प्रवाइड करा ही जाती है इसके बाद यहां पर जवलपुर जिले की भी लिस्ट आ चुकी है इसके साथ ही मुरेना और नर्सिंग पुर की बोर्ड के द्वारा हमारे पास बेजी जा चुकी है और कुछ जिलों की लिस्ट आना बाकिया वो कल या परशो तक हम अपडेट कर देंगे अब इन में से आपका कौन सा जिलाए जिसकी लिस्ट अभी तक यहां पर अपडेट नहीं की गई है वो आप हमें प्लीज कमेंट क करके बता दीजिए तो जिससे हम क्या करेंगे फटापट से उसी जिले की लिस्ट को सबसे पहले अपडेट करने की कोशिस करेंगे जिससे सभी स्टुएंट का यहां पर फाइदा हो सके